हेई मैं मेटफलाई कैसे आप सब गूड बीटियस फैन मीटिंग का लास पार्ट येस ये लास्ट है एर वी गो आँ चली गई आँ आँ आ गई वी जान पूच कर उससे हाथ नहीं मिला रहे मतलब मस्ती मजाक में जीमिन फैन का हाथ अटा रहे है मेरे ख्यास से वो जेकी को चूना चाती है शायद जीमिना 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 ऑज मुझे इतनी उची आदमें बुलाने की क्या जरवत है जिमिना कहा जा रहे हो आज हमारे वहाँ प्राइमरी स्कूल के बच्चे है जो कपड़े मैंने अभी पहने हैं वो बस 15 साल और उसे जादा इचकी लोगों के लिए है क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी ऐसा मत करो क्या आप लोग जिमिन की सेक्सी चेस्ट मसल्स देखना चाहते हैं येस हाला कि आप सभी इसे देखना चाहते हैं लेकिन ना जिन कह रहे हैं आप क्या कहते हैं क्या हमें आपके आडियो को नहीं सुनना चाहिए शेमिन कहा रहा है हमारे यहां अभी भी बच्चे हैं प्राइमेरी स्कूल के बच्चे फैन्स कहा रहा है हमारे पास कोई नहीं है मतलब हमारे यहां नहीं है तुम सभी जूटे हो यहां सच में प्राइमेरी स्कूल के बच्चे हैं यह स्ताफ मेंबर होगी फैन तो इतने उपर तक खड़ा नहीं होता है कोरियन को कोई भी पोस्ट देने को बोलो तो सबसे पहले क्यूट फेस बनाएंगे कैमरा आते ही क्यूट फेस खुद बन जाएगा हैडल का क्यूट पहले फैन्स का हाथ पकड़ना एलाओ था ना सब कितने फ्रीली तरीके से मिल रहे हैं बालो पर हाथ लगाना हाथ पकड़ना गालो पर हाथ लगाना ओह जी मिरा और इसके बाल सेम से मैं मुझे तो पता ही नहीं चल रहा है ये लोग बैठे हैं या ये हैं ही इतने चोटे ऐसे जुक के देखोगे तो सामने वाले फैंस को हाड़ ड़का जाएगा अगर तुम उसके फेवरेट हुए तो ये क्या है? ये भी फैंस ने दिया होगा इसे क्या अपने ही सर पर रखकर ऐसे फूक मारनी है? ये फैंस क्या लाई? पुलिस आफिसर कैब और फैंस बड़े क्यूड गिफ्ट लाते हैं और ऐसे गिफ्ट लाते हैं जिनका कोई मतलब डेली लाइफ में कोई यूज नहीं कर सकता अच्छे के अपने को फैंन कर रहे हैं या अपने फैंन को? समझ गए ना? बाई नहीं बोला ग्रेट छुपा के लिख रहे हैं फैंन बोई बीटियस बोई फैंन को देखकर जादा खुस और हैरान हो जाते हैं मतलब बीटियस ही नहीं दुसरे बोई ग्रूप भी ये बच्ची एक्चुली जीमिन को पोस्स देने के लिए बोल रही थी क्योंकि वहाँ उसकी सिस्टर बैठी थी जो फोटो क्लिक करना चाहती थी इसलिए बच्ची जीमिन को उस तरफ देखकर पोस्स देने को कह रही थी पर लगता है जीमिन को समझी नहीं आया वी को सर्प्राइज देना है उसे ओ जीमिन भी हरान वो भी सोच रहों कि बच्ची मेरे जैसे फ्लोर पर तो ने गिर गई पहरे मैंने सोचा ये स्टाफ ने क्या पहना के बैठा दिया फिर थोड़े देरे बाद समझाएगी ये फैंस का गिफ्ट है वो भी फैंस को क्यूट बन के दिखा रहे है और वी ने धक्का दे दिया और ये क्लिप मुझे पसंद आई जिन जहोब को पीछे का के खुद पहले गिरे जिन कहते रहते है ना हिउंग करेगा हिउंग करेगा पहले हिउंग इरे गा जहोब जिन भी लाइक अगर थैंग हमें इरा के खुश है तो उसकी खुशी में हमारी खुशी है जिमिन अपने नाम का रिप्लाई कैसे करते हैं और इस फैन के आवाज मुझे पसंद है, जिमीन आँ, पाक जिमीन, जिमीन सामने आले फैन का वेट कर रहे है, जिमीन नीड लौटस अव लव एन अटेंशन, वो नामजून से बाते करने में इतनी बिजी है कि उसे ध्यान भी नहीं है कि जिमीन उसका वेट कर रहे है, आएगी तुम्हारे पास ही आएगी स्वीट और यह फैंस क्या लाई है दिल वाला स्टिकर सही है परफेक्ट मैच हो रहा है गालों पर भी दिल सीने पर भी दिल यह भी सही है थोड़ी देर की खुशी फैंस को मिल जाती है यह तो वही लड़की है यह लखी है सभी से हाथ पकड़ने का मौखा मिल रहा है और कितना चोटा बच्चा है इसकी माँ पक्की फैंन होगी सेरिसली सच मैं अपना फेस देखो क्यूट फेस पर यह हरकते बिलकुल मैच निकरती है आवी खुद कितने बच्चे से लग रहे हैं और हरकते देखो फेरी मैं मैं फेरी नहीं हूँ फेरी मेरे बगल वाले जैसा कोई है वो फेरी है मैं नहीं हूँ हमारा थ्यांग अगर वो मू ना खोले तो वो एक फेरी है फेरी नहीं हूँ वी कैप पहन रहे है तो आरमी खुची से चिला रही है उतार रहे है तो सैड होकर आवाज कर रही है फेरी के गिफ्ट आरम ने ऐसे हेड़ बैन पहना है वी को ये कैप कोरिया में ऐसे बहुत शिशॉप होंगी जहां आडल के लिए ऐसे गिफ्ट मिलते होंगे अजीब हो गरीब चैतो मैं ठैन लग गई गाईज प्लीज यहां कुछ हीटर राउन कर दो हमारे आरमी को कोल्ड फील हो रहा है यहां गरम करो वो अभी हीटर राउन कर देंगे जीमिन बैस्ट है अनो जीमिन तुम बहुत क्यूट हो तुम बहुत क्यूट हो तुम भी क्यूट हो और फैंस भी क्यूट हैं ओके दैन यह इस सिरीज का लास्ट पार्ट था आई होप आपने इंजो क्या होगा फिर मिलते हैं टेक केर सी यो गैन